आपके प्रोडक्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
कर्नल अजय जी, कमोडिटी बाजार पर चर्चा करना चाहूँगा आपसे, और कमोडिटी बाजार में भी सबसे पहले कृषि जिन्सों में। लेकिन कृषि जिन्सों में आगे बढ़ने से पहले कर्नल अजय जी, मार्केट से खबर उड़ते उड़ते आई है कि जैसे कि हम देखते हैं कि MSP में काफ़ी घट बढ़ होती है तो किसानों की आय घट बढ़ होती है, MSP में बढ़ोतरी है तो किसानों की आय बढ़ती है, लेकिन उसका अगर MSP घटती है तो क्या MRP भी घटती है? ये भी एक बड़ा प्रश्न है। और आपने अपने पिछले कई इंटरव्यूज में भी MRP यानी MRP का भी आपने काफ़ी जिक्र किया है कि सरकार को इस पर भी विचार करना चाहिए। और अब ऐसी खबरें हैं कि सरकार इस पर एक सिस्टम तैयार करिए, MRP को भी काफ़ी ध्यान से देख रही है, क्योंकि अगर MSP में थोड़ी गिरावट आती है या फिर मंडियों में किसी चीज़ की कीमतें कम हो रही होती है तो हम अक्सर देखते हैं कि MRP में उतनी ही बढ़ोतरी हो रही होती है, MRP कम नहीं हो रही होती, जिसकी वजह से आम उपभोक्ताओं को फ़ायदा नहीं पहुंच रहा होता है। लेकिन अब सरकार इसको काफ़ी करीब से देख रही है, इस पर काफ़ी नज़र भी रख रही है MRP के ऊपर भी। तो इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए अखिलेश जी, आपने बहुत हाँ, Market Times TV और हमने विभिन्न बिजनेस टीवी चैनल्स और इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म्स के ऊपर ये आवाज उठाई थी कि उपभोक्ता को पूरा फायदा नहीं, किसान को नुकसान है। तो फिर क्या फायदा है ए, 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 इतनी बड़ी कवायद करने की?
जी।
कभी इंपोर्ट ड्यूटी हमें घटाना है, कभी स्टॉक लिमिट लगाना है।
हम्म
मेन मकसद जो है, इस मूल मूल उद्देश्य जो है वो है वो आम उपभोक्ताओं को महंगाई से निजात दिलाना। तो अक्सर ये होता था कि MSP यानी मिनिमम सपोर्ट price जो है उसकी घट उस, उसके ऊपर यदि वो नीचे है तो किसान वहां पे माल बेचता ही नहीं था। क्या sarson है, कॉटन है, ये देखिए जितने भी oil सीड्स की हैं, किसानों ने किसानों ने MSP के ऊपर माल सरकारी सरकार को बेचा ही नहीं। और जो माल जो बिकता था वो mandi के के अंदर भाव जो होते हैं उसी हिसाब से वो बिकता था। अब स्टॉक लिमिट लगाने की वजह से ए, या कभी नब्बे दिन की या कभी साठ दिन की या कभी अलग अलग तरीके से, तो उससे जरूर फर्क पड़ता था, लेकिन उसका असली फायदा उपभोक्ता को बिल्कुल कम मिलता था, यानी एंड यूजर जो है, आप और हम जो हैं, जो आम इंसान जो हैं, क्योंकि वजह होती थी कि जो भी रेडी मटेरियल होता था, रेडी गुड्स होता था या रेडी खाद्य तेल होते थे, तो पर जो एम आर पी लगी हुई होती थी दो महीने पहले की, डेढ़ महीने पहले की, तीन महीने पहले की, की उसी लगी हुई होती थी, और जो रिटेलर है वो उस एम आर पी के ऊपर ही माल बेचता था, जबकि एक से डेढ़ महीने के अंदर जब बहुत तेजी से फ्लक्चुएशंस होते हैं, यानी सोयाबीन देख लें, चाहे sarson देख लें, या सनफ्लावर देख लें, या मूंगफली देख लें, ये इनके बहुत तेजी से फ्लक्चुएशंस होते थे।
हम्म
तो होता ये था कि रिटेलर ये कहता था, देखो साहब ये मेरा तो एम आर पी इस पर ये लिखा हुआ है, मैं तो इसे नीचे नहीं दूंगा, जबकि डेढ़ महीने के अंदर प्राइसेस के अंदर जबरदस्त इजाफा या, या गिरावट हो जाती थी, और ऐसी स्थिति के अंदर आम उपभोक्ता को फायदा ही नहीं मिलता था।
हम्म
एक डेढ़ महीने के बाद में जब कोई होता था फिर वो भाव ऊपर नीचे हो जाते थे, तो कुल मिला के उपभोक्ता को फायदा ही नहीं होता था। तो हमने Market Times TV के जरिए, विभिन्न बिजनेस टीवी चैनल्स के जरिए और दूसरे के अंदर ये आवाज जरूर उठाई कि भाई कि एम एस आप स्टॉक लिमिट लगा रहे हैं, आप इंपोर्ट ड्यूटी में कमी ला रहे हैं, फ्री पोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन एम आर पी के ऊपर सरकार का नियंत्रण या उनकी नजर होनी चाहिए कि जैसे ही कुछ हो तो उसके बाद में एम आर पी की में कटौती होनी चाहिए, और कटौती नहीं हो रही है तो आम उपभोक्ता को महंगाई से निजात नहीं मिलेगी, तो सारी कवायद, सारी परेड, सारी कार्रवाई बिल्कुल व्यर्थ हो जा रही है।
हम्म
तो ये महत्वपूर्ण बिंदु हमने रखने का प्रयास किया था, और मैं दर्शकों को की ताकत कहिए, Market Times TV की मेहनत कहिए या हमारी सोच कहिए, कि सरकार इसके ऊपर सुनने में आया है कि सरकार इसके ऊपर कोई व्यवस्था लाने की तैयारी कर रही है। मुझे लगता है कि ये एक स्वागत योग्य कदम है, इससे आम जनता को फायदा मिलेगा, महंगाई के अंदर फर्क आएगा और खाद्य तेलों की सही दामों के ऊपर उपभोक्ताओं को उपलब्धता होगी। और ये मैं तो यही यह कहूंगा कि जब सारे कृषि जिंसों के भाव इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध है, क्या तेजी और क्या मंदी है, उसी तरह से एम आर पी जो है वो भी खाद्य तेलों की अखबार में या दूसरे में दूसरे चैनल के जरिए आम डेली होनी चाहिए और उसके आधार पर ही खाद्य तेलों की बिक्री आम इंसानों मतलब आम उपभोक्ताओं को होनी चाहिए।
हम्म
इससे महंगाई को पर काबू कर, काबू लगा, महंगाई की, की तेजी या महंगाई पर रोक लगाने में कारगर कदम हो सकते हैं। जी अखिलेश जी।
जी, तो काफ़ी महत्वपूर्ण कदम बताया बताया है कर्नल अजय जी ने कि जिस तरह से MSP के इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म्स हैं उसी तरह से एम आर पी के भी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म्स या फिर कोई दूसरा माध्यम होना चाहिए जिससे कि आम उपभोक्ताओं का एम आर पी कहाँ क्या चल रही है उसका पता चले और वो एक एनालिसिस कर पाए, और दूसरा जो सरकार है वो भी देख पाए, जिससे कि एम आर पी को ज़्यादा बढ़ने से रोका जा सके। क्योंकि हम अक्सर देखते हैं कि मंडियों में तो सस्ते दाम पर खरीद लिया जाता है, लेकिन आम उपभोक्ताओं को वही चीज़ महंगा करके ज़्यादा बेची जाती है। जैसे कि खाद्य तेलों पर खाद्य तेलों पर मंडियों में तेल तिलहन फसलों के जो दाम हैं अब वो थोड़े जैसे कम देखने को मिल रहे हैं, तो उनसे तो कम भाव में खरीद लिया जाता है, लेकिन आम उपभोक्ताओं को ये कह के बेच दिया जाता है कि पीछे से माल नहीं आ रहा है या कम आ रहा है या फिर पीछे से ही महंगा हो रहा है। तो उस चीज़ को रोकने के लिए काफ़ी कारगर कदम साबित हो सकता है ये, जैसे कर्नल जी ने बताया।
झटपट दुकान स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने तक। बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।